अगर आप हेयर फॉल से परेशान हो, विंटर में तो हेयर फॉल बहुत होता है क्योंकि हमारी जो स्कैल्प की स्किन होती है वो ड्राई हो जाती है और इसकी वजह से हेयर फॉल डैंड्रफ हो जाता है और कई बार जुए भी आ जाती है। लेकिन जुए ऐसा नहीं कि विंटर में ही आती है, नॉर्मली बच्चों के सर में या बड़ों के सर में भी जुए होती है। और इन सब प्रॉब्लम का छुटकारा हमें एक ही ऑयल से मिल जाए तो, और वो भी होममेड, विद इन सेकेंड में आप इस ऑयल को बना सकते हैं। हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो, डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो, बाल बहुत गिर रहे हैं या जुए की आपको प्रॉब्लम हो, ईचिंग की प्रॉब्लम हो, सब इस ऑयल से फिनिश होने वाली है। इस ऑयल में यूज़ करने वाली हूँ मैं तेज़पत्ता। तेज़पत्ता में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है, मीन्स वो गुण होते हैं जो इन सब प्रॉब्लम से हमें छुटकारा देते हैं। और साथ ही में मैं इसमें यूज़ करने वाली हूँ लौंग, काली मिरी। यहाँ आप देख सकते हैं अनियन सीड से कुछ मेथी दाने हैं और है हमारे करी पत्ता। इन सब चीज़ों से मैं ऑयल बनाने वाली हूँ, वो भी होममेड विद इन सेकेंड में। वन टाइम यूज़ के लिए मैंने थोड़ी थोड़ी चीज़ें ली है। आप अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हो तो ज़्यादा ले सकते हो, लेकिन मैं कहूँगी आप जब यूज़ करें तभी आप इसे बना लीजिए। इससे हेयर ग्रोथ भी बहुत अच्छे से हो जाएगी। अगर आप सात दिन इसे लगाते हो डेली तो आपको इंच इंच आपके बाल बड़े हुए नज़र आ जाएंगे और साथ ही में हेयर फॉल भी आपका थम जाएगा। और इसके लिए हमें चाहिए इसका बेस्ट जो ऑयल है, आप कौन सा भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन कोकोनट ऑयल सबके घर में होता है तो आप उसे यूज़ कर लीजिए। यहाँ लोहे का बर्तन मैंने यूज़ किया है, अगर हो तो ज़रूर यूज़ कर लीजिए क्योंकि उसके भी गुण हमें मिल जाते हैं। तो इसमें थोड़ा सा ही ऑयल मैंने लिया है, आप देख सकते हैं जितना मुझे वन टाइम यूज़ करना है उतना ही मैंने लिया है। इस बार मैं करने वाली हूँ हैवी HairOiling। तो हैवी HairOiling मैं वीक में एक ही बार करती हूँ, हमेशा नहीं करती हूँ। वैसे दो तीन बार मैं बाल धोती हूँ तो नॉर्मल HairOiling करती हूँ, लेकिन वीक में एक बार हैवी HairOiling करती हूँ। तो ऑयल बनाने का तरीका आप यहाँ देख सकते हैं। पहले ऑयल लेना है, ज़्यादा गर्म बिल्कुल नहीं करना है। तेज पत्ता, करी पत्ता और जितनी चीज़ें हैं वो डाल दीजिए। फ्लेम आपको लो ही रखनी है, नहीं तो हम बढ़ाएंगे गैस की फ्लेम तो ये सब चीज़ें जल जाएगी और ये हमें जलानी नहीं है, ना ही रोस्ट करनी है। स्लाइटली हमें थोड़ा सा ये ऑयल गर्म हो जाए और इस पे थोड़ी देर के बाद झाग आ जाता है। इस तरीके से जैसे कि साबुन का झाग आता है, सेम उस तरीके से इस पे झाग आता है। तो आपको यहाँ गैस बंद नहीं करना है, कुछ सेकंड के बाद आपको गैस बंद कर देना है। मेथी दाना, ऑनियन सीड, तेज पत्ता, करी पत्ता आपको बिल्कुल जलाना नहीं है, काला बिल्कुल नहीं हो देना है। थोड़ा सा इसको गर्म कर लीजिए, इसकी गुडनेस इस ऑयल में आ जाएगी। इसको ठंडा कर लीजिए और ये रेडी हो चुका है लगाने के लिए। आप इसे स्प्रे जो बॉटल्स होती है छोटी-छोटी जिससे हम ऑयल लगाते हैं उसमें डालकर भी आप यूज़ कर सकते हैं, या कॉटन से या डायरेक्ट फिंगर से भी आप लगा सकते हैं। जब भी आप ऑयल फिंगर से लगाते हो तो याद रखिए कि आपको फिंगर से ही लगाने हैं। कई बार बड़े-बड़े नाखून होते हैं तो उस तरीके से हम लगा लेते हैं। तो इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ castor oil. Castor oil hair growth के लिए बहुत बेस्ट होता है। इसके कुछ बूंदे ही हमें इसमें मिक्स करनी है। अगर आपके पास नहीं है तो आप छोड़ दीजिए, ऑप्शनल है। अगर हो तो ज़रूर मिक्स कर लीजिए। और चाहे तो आप इसमें थोड़ी सी बूंदे तिल का तेल, जो भी तेल एक्स्ट्रा है आपके पास, बादाम का, तिल का, सरसों का भी आप थोड़ा सा डाल सकते हैं। मिक्स कर लीजिए और इस ऑयल को आप अच्छे से आपके बालों पे लगा लीजिए।
जब भी हम कोई HairOiling करते हैं तो बालों को अच्छे से आपको डिटैंगल कर लेना है। और कई बार हेयर ऑयल करने के बाद जब हम कंघी करते हैं तो हेयर हमारे बहुत गिरते हमें दिखते हैं। तो बाल गिरते देखकर आप ऑयल स्किप कर देते हैं और oiling नहीं करते हैं या हैवी HairOiling नहीं करते तो आपको डरना नहीं है। ये जो डेड हेयर होते हैं वही गिर जाते हैं। कुछ टाइम कुछ ऐसे पीरियड्स होते हैं, मीन्स कुछ सिक्स मंथ वन ईयर या कुछ मंथ ऐसे होते हैं, उस टाइम में हमारे बाल बहुत गिरते हैं। कई बार बीमारी की वजह से, कई बार खून की कमी हो सकती है, या आप कोई मेडिसिन ले रहे हो या इंटरनल आपको कोई प्रॉब्लम हो या आपके सर में बहुत सारा डैंड्रफ है या कई बार जेनेटिक रीज़न भी होता है हेयर फॉल होने का। लेकिन अगर आपका हेयर फॉल हो रहा है तो आप उसे थमा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। तो इसके लिए आज मैं जो ऑयल बनाई हूँ, यूज़ कर रही हूँ, ये विंटर में तो बहुत ही अच्छा है। hair growth अच्छे से हो जाएगी, साथ ही में ईचिंग नहीं होगी, डैंड्रफ नहीं होगा और जो जुए होती है हमारे बालों में वो भी कम हो जाएगी। मीन्स मीन्स एक या दो बार लगाने से तो नहीं होगी, लेकिन अगर आप इसे रूटीन में शामिल करते हो, तेज पत्ता का ऑयल, तेज पत्ता का टोनर या उसका हेयर पैक भी आप लगा सकते हो। ऑयल एक बेस्ट ऑप्शन होता है इन सब चीज़ों को मीन्स कंट्रोल में लाने के लिए। ऑयल हम सब लगाते हैं, आप बच्चों को भी लगा सकते हो, किसी भी उम्र में आप ऑयल लगा सकते हो। अगर बच्चों के सर में जुए पड़ जाती है, इचिंग होती है, डैंड्रफ होता है, तो हम उन्हें टोनर या कुछ अलग चीज़ें नहीं लगा सकते। ऑयल बेस्ट ऑप्शन होता है, ऑयल वो लगा लेते हैं। तो अगर आप इसे ओवरनाइट रखते हो, नेक्स्ट मॉर्निंग आप इसे धो देते हो किसी भी माइल्ड शैम्पू से, तो बच्चों को ये प्रॉब्लम बहुत कम हो जाएगी। रेगुलर यूज़ के साथ ये प्रॉब्लम जड़ से मिट जाएगी और बड़ों के लिए भी बहुत ही अच्छा है। अगर आपका हेयर फॉल हो रहा है तो वो स्टॉप हो जाएगा, डैंड्रफ भी जड़ से निकल जाएगा, स्काल्प आपका क्लीन रहेगा। तो यहाँ ये HairOiling मैं रात के टाइम कर रही हूँ, इसलिए मैंने हेयर ऑयल बहुत लगाया है, मीन्स हेवी HairOiling मैं यहाँ कर रही हूँ। और मैंने पूरे बालों को टॉप टू बॉटम मैंने अच्छे से बालों को लगा लिया है। कई बार मैं नॉर्मल HairOiling करती हूँ तो सिर्फ स्काल्प को लगाती हूँ और अच्छे से मसाज करती हूँ, लेकिन इस बार मैंने पूरे बालों को लगा लिया है। हेवी HairOiling आपको एक बार तो करना ही चाहिए वीक में। और अच्छे से स्लोली आप मसाज कर लीजिए, एकदम जेंटली मसाज करनी है, रफली नहीं करना है। यहाँ स्पीड को थोड़ा बढ़ाया है मैंने वीडियो का, इसलिए आपको थोड़ा सा फास्ट दिख रहा होगा, लेकिन मैंने बहुत ही जेंटली मसाज की है। आप चाहे तो इसके बाद स्टीम भी ले सकते हैं, लेकिन इसे रात में मैंने लगाया तो मैंने स्टीम नहीं ली, थोड़ी सी मसाज की और बालों को अच्छे से आपको डिटेंगल कर लेना है आफ्टर HairOiling. उस टाइम थोड़े से आपके बाल आपको फॉल होते हुए दिखेंगे तो आपको डरना नहीं है। अच्छे से बालों को आप कंघी कर लीजिए, इस अपोजिट डायरेक्शन से भी कर लीजिए इस तरीके से। मीन्स बालों का जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो भी अच्छे से हो जाता है और आपकी hair growth बहुत अच्छे से होती है। जुए की प्रॉब्लम हो, इचिंग की प्रॉब्लम हो, डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो, इस तेज पत्ते के ऑयल से जड़ से मिट जाती है। तेज पत्ता बालों के लिए बहुत ही बेस्ट होता है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं।
और इस ऑयल में हमने तो बहुत सारी चीज़ें यूज़ की, जैसे करी पत्ता, मेथी दाना, अनियन सीड्स, लौंग, मिरी और ये हमारा तेज पत्ता। इस सब की गुडनेस इस ऑयल में आ चुकी है। इंस्टेंट है, विद इन सेकेंड में आप इसे बना सकते हैं, लेकिन बहुत ही बेनिफिशियल है, वन थाउजेंड परसेंट ये इफेक्ट देता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिए, बच्चों बूढ़ों को हर उम्र में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैं इसका एक कोम बना लूँगी। अच्छे से मैंने बालों को डिटैंगल कर लिया है। आप देख सकते हैं कंघी मैंने किस तरीके से की है। हम मसाज करते हैं उसके बाद भी अगर कंघी से आप इस तरीके से आप कोम करते हैं तो ब्लड सर्कुलेशन बहुत ही अच्छा होता है। रात में लगाते हो तो नींद भी बहुत अच्छे से आती है। इसके फ़ायदे बहुत है, आप ज़रूर इसे ट्राई करिए। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर देना। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।